नमश्कार फ्रेंच आज मैं दिखाउँगा अपने हम दुकान के बारे में जो कि बश्ठी बजार में पढ़ता है जो कि जोनफूर के अंदर आंप बर्षक्रि पोश्ट परता है जिसके अंदगत मरग किराना के एक दुकान है कर घ्रहाय फ्रेंश इस समय में जा रहा हूं बस्ती बजार जो कि बस्ती बजार में पढ़ता है मेरा एक दुकान दुकान है कि आपका जनले सभा से समय किराना से संबंदी सारे चीज मिलता है यहां तक कि आपका कॉस्मेटिक आइटम भी मिलता है तो फिलाल इस समय मैं खड़े हैं अपने दुकान में तो आपके कैमरे के मादम से दिखाना चाहते हूं कि हमारा है दुकान जो कि गोपाल के नाम से है यह बश्टी जरोटा वाले पर है तो यह जरोटा रोड हमारा जो है गाउं से लिंक करता है रोड तो फिलाल हम अभी अपने दुकान के कुछ किस तरह से बनाया गया है उसके बारे में दिखाऊंगा और बाहर से भी दिखाने के कोशिज करूंगा यह हमारे दुकान जो कि मैं अपने सेल्फी कैमरे से ले रहा हूं तो आपको वायक साइट कैमेरे से अपने दुकान को दिखाने की कोशिज करूंगा आप लोग को से हमारा दुकान गोपाल किराना स्टोह के नाम से है जो कि देख रहे है क्याना फिल है जो अभी पूरा कारिभाल नुदु का संभाल के रखत है और आप लोग दुकान में यह अंदर है यहां इस्टोर है जो शमान सामागरी शब रखा हुआ है यह हमारा डी फ्रीजर है जो कोल्डिंग का भी बेवस्ता है सारे वराइटी का तेल भी यहां पर उपलब्द है अब रांड से लेकर लोकल हर चीज को ले सकते हैं देखिए CCTV लगा हुआ इस दुकान में सारे समागरी है नीचे जो लगा हुआ है यहां पिक आफार शारय लाद वराइटी है यह बाकि यह मारा काइस काउंटर है यहां से हमारा मार्केट शामने की तरफ दिखाई देता है जो गरहां के अनदर १्रीजार तो आहůरा है धुसल आध को हमारे कूरे नहीं रहा हूं अंदर चलते हैं अंदर इस्टोर है यह दो रूम बना हुआ है मारा तो यह च्छोटा से श्टोर है बाकी स्टोर और बाहर रखा हुआ है दूसरे जगह पे तो कि सारे समय यहां पर नहीं आ पाता यह हमारे back side से दिखा रहा हूं अपने दुकान का पूरा यहां से इस तरह से सिजावट है रखा हुआ है आगे front में पूरी market का road है यह अंदर से बाहर की तरफ जा रहे हैं यहां से यहां से आगे जाएंगे तो में मार्केट में जाएंगे यह हमारा मार्केट का इंट्री पॉइंट है जहां पे हमारे दुकान है गुपाल कि राना इस्टोर के नाम से यह हैं गुपाल कि राना इस्टोर के नाम से हमारा पुरा दुकान है